Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो स्टार्ट कर रहे हैं यहाँ पर कुछ अच्छे डाउट क्वेश्चंस। ओके, तो maths class 10 cbse board, heading बना लीजिए cbse class 10 maths. चलिए पहला क्वेश्चन डाउट का आपके सामने लेकर के आया हूँ, बढ़िया सा क्वेश्चन। देखिए क्या कह रहा क्वेश्चन है। इन द फिगर, आपके सामने एक फिगर बना रहा हूँ। सबसे पहले आप लोग अपनी अपनी कॉपी में एक फिगर फिगर बना लीजिए। मैं एडुकार्ट से सैंपल पेपर सॉल्व करवा रहा हूँ आप लोग को, और ये है बेसिक मैथ का सैंपल पेपर नंबर 10। ठीक है, तो एडुकार्ट का क्वेश्चन नंबर 2 है, ये ऑब्जेक्टिव का क्वेश्चन नंबर 2 है। In the given figure point P two three is the mid point of the line segment A B. यहाँ पर एक पास पॉइंट आपके पास बना है जिसका नाम पॉइंट है पी टू कॉमा थ्री, और ये किसका है भाई मिड पॉइंट, ये है सेगमेंट ए बी का मिड पॉइंट। ध्यान से देखना, ए ऊपर है, अगर गलती से भी आपने ए और बी का क्रम बदल दिया तो आपका आंसर सही आने के बाद भी आपका आंसर गलत ठीक हो जाएगा। ओके, आपसे कहा जा रहा है ए और बी के आपको बताने हैं कि पॉइंट क्या होंगे। तो वेरी सिंपल क्वेश्चन देखिए, ये वाला जो पॉइंट है एक्स एक्सेस पर है, आपको पता है एक्स एक्सेस पर एक्स कोऑर्डिनेट जिंदाबाद और वाई कोऑर्डिनेट मुर्दाबाद। ओके, और यहाँ पर देखिए वाई एक्सेस है, वाई कोऑर्डिनेट पर एक्स कोऑर्डिनेट मुर्दाबाद और वाई कोऑर्डिनेट जिंदाबाद। ओके, तो वाई कोऑर्डिनेट पे जो जनरल कोऑर्डिनेट होते हैं क्या होते हैं, जीरो कॉमा वाई, और एक्स एक्सेस पर जो जनरल कोऑर्डिनेट होते हैं वो क्या होते हैं, एक्स कॉमा जीरो। अब देर किस बात की बच्चों, मिड पॉइंट की प्रॉपर्टी लगा दीजिए। तो मिड पॉइंट पहला कितना दिया है, टू, तो टू किसका किसका मिड पॉइंट है, जीरो का और एक्स का। तो मैं लिख सकता हूँ two equal to zero plus x upon कितना, टू टू कितना हो गया, four equal to zero plus x मतलब एक्स, मतलब आंसर कितना आ गया, एक्स इक्वल टू कितना, फोर। तो ये वाला पॉइंट कितना बन जाएगा, फोर कॉमा जीरो बन जाएगा ना, क्या बन जाएगा, फोर कॉमा जीरो। सेकंड वाला पॉइंट निकालते हैं, देखिए हमको जीरो कॉमा वाई दिया है, तो वाई जो मिड पॉइंट, वाई जो निकालना है उसके लिए क्या करेंगे, थ्री का इस्तेमाल करेंगे। तो हम लिखेंगे जो थ्री है वो मिड पॉइंट है किसका, वाई का और जीरो का, क्योंकि यहाँ पर वाई वन है वाई और वाई टू कितना है जीरो, तो वाई और zero upon two equal to कितना हो गया थ्री, तो टू थ्री जा कितना हो गया six equal to y plus zero, so y equal to कितना आ गया बच्चों, सिक्स आ गया। तो इस तरीके से अपने पास जो कोऑर्डिनेट होगा, जो इसके कोऑर्डिनेट बनेंगे ए पॉइंट के, क्या बनेंगे, जीरो कॉमा सिक्स, क्या बनेंगे, जीरो कॉमा सिक्स। ओके, तो लिखना ना भूलें। तो आंसर यहाँ पर क्या आएगा, आंसर यहाँ पर आएगा, पहले इस लोगों ने ए पूछा है बाद में बी पूछा है, ध्यान से देखिए, पहले ए पूछा है बाद में बी पूछा है, क्योंकि क्वेश्चन में लिखा है ए एंड बी, तो आपको लिखना पड़ेगा ए के कोऑर्डिनेट क्या है zero comma six and B के कोऑर्डिनेट क्या है फोर कॉमा जीरो। तो आंसर है zero comma six and four comma zero. बहुत बच्चे खुशी खुशी में इसका ऑप्शन जो है four comma zero and zero comma six भी लिख करके आ जाते हैं खुशी खुशी के मारे, मगर देखिए ये बिल्कुल गलत हो जाएगा, आपको जीरो नंबर देगा, क्योंकि उसमें ऑर्डर क्या दिया गया, उसमें पहले पूछा है ए और बी के कोऑर्डिनेट, तो पहले ए आएगा और बाद में क्या आएगा, बी आएगा। तो इस तरीके से ध्यान रखिएगा, इन क्वेश्चन को नोट कर लीजिए प्लीज। डन। चलिए अगला देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव बता रहा हूं मैं, डाउट है क्वेश्चन नंबर फाइव का। क्वेश्चन नंबर फाइव मैं पढ़ देता हूं। A metallic cube of edge one centimetre, तो आपके पास एक मेटेलिक क्यूब है, ये बना लीजिए, कोई मेटेलिक क्यूब है भाई साहब, बहुत बढ़िया, ये मेटेलिक क्यूब आपके पास बन गया है, और इसकी एज जो दी गई है वो कितनी दी गई है, वन सेंटीमीटर। ओके, एज मतलब एक इसकी साइड, सो सारी साइड इक्वल होती है ना, मैं क्यूब में तो सारी साइड इक्वल होती है, तो सारी साइड कितनी मान लो आप ए, ए इक्वल टू कितना दिया, वन सेंटीमीटर, कितना दिया है, वन सेंटीमीटर दिया है, और कह रहा है इसको जो है पिघला करके 3.5 mm का एक वायर बनाया गया है, 3.5 mm डायमीटर का एक वायर बनाया गया है, तो आपको बताना है कि वायर की हाइट कितनी होगी। देखिए क्या दिया गया है आपको, जो डायमीटर दिया गया है डी, डी कितना दिया गया है आपको 3.5 mm, 3.5 mm। बेटा देखो ये क्वेश्चन सेंटीमीटर में है, है ना, तो सेंटीमीटर को mm को सेंटीमीटर में बदल लो, mm को किसमें बदल लो, सेंटीमीटर में। तो 3.5 mm जो है इसको सेंटीमीटर में बदल लो, तो देखिए एक सेंटीमीटर में, एक सेंटीमीटर में कितने होते हैं 10 mm, तो एक mm में कितने सेंटीमीटर होंगे, वन अपॉन टेन सेंटीमीटर। कितने होंगे, वन अपॉन टेन। तो यहाँ पे देखिए three point five, three point five multiply by one upon ten centimetre, one upon ten centimetre. और ये क्या चल रहा है, डायमीटर। क्या चल रहा है ये, डायमीटर। और आपको पता है कि जो डायमीटर होता है वो रेडियस का डबल होता है। क्या होता है, रेडियस का डबल होता है। तो आप एक काम करिए, टू आर इक्वल टू, इसको यदि आप डिवाइड कर देंगे थर्टी, इसको एक काम करिए आप इसको लिख लीजिए three point five upon ten, three point five upon ten. और यदि आप आर करेंगे तो आपके पास कितना आ जाएगा 3.5 और टू इंटू टेन मतलब कि 20 सेंटीमीटर ये आ गई रेडियस। क्या आ गई आपकी रेडियस। अब देखिए क्या कह रहा है, अब ये कह रहा है कि इसको जो पिघला करके आपने ये बनाया है, मतलब जो वॉल्यूम होगा क्यूब का, volume of the cube equal to volume of cylinder. बोलो हाँ या ना, volume of the cube equal to volume of the cylinder. तो volume of the cube equal to length into breadth into height, मतलब A into A into A, यानी ए का क्यूब। बोलो यस और no, equal to pi, cylinder का वॉल्यूम कितना होता है, pi R square H, pi R square H. तो भाई one into one into one कितना होगा, वन ही होगा, और वन क्या है सेंटीमीटर में, तो सेंटीमीटर क्यूब। अब पाई की वैल्यू रख दो ट्वेंटी टू अपॉन सेवन। देखिए रेडियस आपके पास ये आ चुकी है, ओके, तो रेडियस भी पुट कर दो थ्री पॉइंट फाइव बाई ट्वेंटी और three point five by twenty, okay, और मल्टीप्लाई बाई कितना एच, ठीक है ना। अब चलिए इसको आपको सॉल्व करना है, तो जो जो नीचे है वो वो ऊपर ले जाओ और एच को अकेला छोड़ दो। चलिए थोड़ी जगह बना दी मैंने यहाँ पे, देखिए पुराने लोग किनारे हो जाओ, ये हो गया। अब एच देखिए, एच को आपको रोकना है, एच को आपने रोक लिया, ऊपर तो वन है तो कोई प्रभाव डालेगा नहीं, सेवन ऊपर, ट्वेंटी ऊपर, ट्वेंटी ऊपर, नीचे कितना ट्वेंटी टू नीचे, यहाँ पे कितना थ्री पॉइंट फाइव और यहाँ पे भी कितना थ्री पॉइंट फाइव। बोलिए क्लियर है, पाई आर स्क्वायर एच। अब देखिए यहाँ से इसको कैंसिल कर देगा तो डेसिमल ऊपर जाएगा दस, इधर से भी जाएगा, बोलो कितना जाएगा दस जाएगा। चलो काटाकुटी शुरू करते हैं, तो सात से कितने बार थर्टी फाइव, पाँच बार, कितने बार पाँच बार गया कि नहीं गया। चलिए पाँच से कितने बार गया चार बार, और ये भी कितने गया देखिए पाँच से, पाँच से सात बार, कितने बार गया सात बार। तो देखिए आपके पास ऊपर कितना बच चुका है, आपके पास ऊपर बच चुका है फोर, अच्छा फोर से भी जाएगा भाई पाँच बार, कितने बार जाएगा फोर से, ए नहीं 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 नहीं, चलिए इसको सही कर लें, थोड़ी सी गलती हो गई यहाँ पे।
सर वो पाँच को काटिए ना बीच
देखिए यहाँ से देखिए चार जो है दो बार जाएगा, बोलिए यस और नो, दो, दो बार जाएगा, ओके। और यहाँ पर कितना हुआ इलेवन टाइम्स, कितना हुआ इलेवन टाइम्स। अब क्या कटेगा भाई, ओके बिल्कुल सही। ये देखिए पाँच है और ये कितने बार गया? चार बार। कितने बार गया? चार बार। तो अब सारा का सारा कैंसिल हो चुका है। अब देखिए ऊपर क्या क्या बचा है, ऊपर एक दो बचा हुआ है, ठीक है ना, दो बचा है और एक क्या बचा है, चार बचा है, और दस गुणे दस कितना बचा है, सौ, और नीचे क्या बचा है, सात बचा है और इलेवन बचा है, मतलब सेवेंटी सेवन। तो बस अब आप इसको सॉल्व कर लीजिए, तो जो आंसर आना होगा आपका आ जाएगा और आंसर में सेंटीमीटर लगा दीजिएगा। क्लियर है बच्चों, बन जाएगा ना? तो मतलब ऊपर कितना हो जाएगा, eight hundred, eight hundred upon seventy seven, eight hundred upon seventy seven centimetre. Clear है बच्चों? चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्या डाउट है भाई साहब टेंथ क्लास का। अगला क्वेश्चन डाउट देखेंगे। यस, तो नेक्स्ट क्वेश्चन डाउट देखते हैं टेंथ क्लास का। क्वेश्चन नंबर टेंथ क्लास का दिया, क्वेश्चन नंबर एट डाउट है। देखिए एडुकार्ट सैंपल पेपर नंबर टेन चल रहा है हमारे पास और इसका डाउट है। क्वेश्चन मैं पढ़ देता हूं आपके लिए। If nth term of an AP, आपकी एपी का जो एंथ टर्म है वो कितना दिया है, three plus n by four. ये देखिए एपी का एंथ टर्म दिया है मैंने कितना, three plus n by four. तो आपसे बोला गया है कॉमन डिफरेंस निकालो। अरे भाई साहब मुझे दुनिया में इससे सरल क्वेश्चन कोई हो नहीं सकता है। कॉमन डिफरेंस मतलब पहला टर्म और दूसरा टर्म निकाल लो और अगला माइनस पिछला कर दो। तो ए वन मतलब एन की जगह पे वन खिला दो, तो three plus one by four बोले तो कितना हो गया, फोर बाई फोर। बोलो आंसर कितना आया, वन बेटा, ठीक है। और ये two equal to second term लगाइए, three plus two by four, answer कितना आ गया बेटा, फाइव बाई फोर। बोलो यस और नो, आंसर कितना आ गया, फाइव बाई फोर। अब इसको आगे तो सॉल्व कर नहीं सकते हैं। चलिए अब आपको निकालना है कॉमन डिफरेंस। तो सब बच्चों को पता है कॉमन डिफरेंस इक्वल टू अगला माइनस पिछला, A two minus A one. A two कितना है बच्चों, five by four, A one कितना है, वन, तो आंसर कितना हो जाएगा, five minus four upon four, बोले तो one by four is the answer. बोलो डन, क्लियर है कि नहीं है? चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है question number thirteen. Question number thirteen देखने वाले हैं। Yes, Educart sample paper number ten, question number thirteen. चलिए देखिए कह रहा है कि वैल्यू ऑफ एक्स बताना है, वैल्यू ऑफ एक्स बताना है, और एक आपके सामने पास क्वाड्रेटिक इक्वेशन दिया गया है, under root two x square plus seven x plus five root two. ये आपके पास में क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, आपको वैल्यू ऑफ एक्स बतानी है। देखिए कैसे सॉल्व होगा आपके पास में। तो बेस्ट मेथड है बेटा इसको सॉल्व करने का। एक तो तरीका है कि आप इसमें completing sorry middle term splitting लगा लो, बट आपका यदि दिमाग चल जाए तो, तो की बात है। देखिए कैसे करेंगे। देखो क्या होता है, ए क्या है रूट टू है और सी क्या है आपके पास फाइव रूट टू। देखिए ए है आपके पास रूट टू, बी क्या है आपके पास बेटा सेवन और सी क्या है फाइव रूट टू। मैं आपसे चाहूंगा ये क्वेश्चन ध्यान से सुने आप लोग। देखिए तो ए और सी का मल्टीप्लाई कर दो, ए और सी का क्या कर दो मल्टीप्लाई। तो मल्टीप्लाई करोगे मतलब root two multiply by five root two, तो आपके पास root two into root two कितना होता है टू, और फाइव टू जा कितना होता है टेन। तो मल्टीप्लाई करने पर टेन आए, मल्टीप्लाई करने पर कितना आए टेन आए, और जोड़ने पर कितना आए सेवन आए, जोड़ने पर कितना आए सेवन आए। तो मैं करूंगा फाइव और टू, क्या लूंगा फाइव और टू। तो मैं लूंगा इसको under root two x square, और यहाँ पे मैं लिखूंगा टू एक्स और ये लिखूंगा कितना फाइव एक्स और फाइव रूट टू। आप मुझसे पूछेंगे सर आपने पहले फाइव क्यों नहीं लिखा, क्योंकि देखो भाई रूट टू है ये टू से बाहर आएगा और ये फाइव है इससे फाइव बाहर आएगा, इसलिए मैंने लिखा इक्वल टू कितना जीरो। चलिए देखिए ये है रूट टू एक्स स्क्वायर। अब आप जानते हैं कि भाई साहब जो टू होता है, टू होता है root two into root two, तो मैं इसको यहाँ पर दो बार रूट टू लिख सकता हूँ, root two into root two, और ये क्या हो गया एक्स, और यहाँ पे फाइव एक्स तो है ही है, और यहाँ पे कितना हो गया five root two equal to कितना चल रहा है जीरो। चलो भाई कॉमन ले लो, देखो इसमें एक्स भी कॉमन है, रूट टू भी कॉमन है, तो मैं क्या कॉमन ले लूंगा root two x, root two x, तो रूट टू एक्स को मैं अच्छे से लिख दूँ तो एक्स रूट टू, देखो क्या बच गया यहाँ से, एक्स बच गया कि नहीं बचा, रूट टू आ गया है ना <clears throat> यहाँ, और ये रूट टू है और ये एक्स भी आ गया, तो बोलो क्या बच गया, एक रूट टू बच गया कि नहीं बच गया, हाँ। और इधर से क्या कॉमन आया, फाइव कॉमन आ गया, तो फाइव कॉमन आने के बाद यहाँ पे एक्स छूट गया और यहाँ पर कितना बच गया, only root two equal to कितना जीरो। ये दोनों एक जैसे, इनको कॉमन निकाल लो, तो एक्स प्लस रूट टू और यहाँ पे x root two plus five equal to कितना हो गया zero. One by one zero कर दो तो पहला है x root x plus root two equal to zero, तो एक्स इक्वल टू कितना आ गया माइनस रूट टू, तो एक रूट एक आ जाएगा अपने पास में रूट कितना माइनस रूट टू। और दूसरा देखिए आपके पास में क्या है, दूसरा आपके पास में है, अ, यस, दूसरा आपके पास में है x root two plus five equal to zero, तो x root two, x root two equal to कितना हो जाएगा माइनस फाइव, कितना हो जाएगा माइनस फाइव, तो ये आपके पास में आ जाएगा x equal to minus five by root two.
Minus
Okay, तो इस तरीके से आप इस क्वेश्चन को कर सकते हैं, आसान क्वेश्चन है, बट देखिए यहाँ पर जो एडुकार्ट में दिया गया है इसमें कोई ऑप्शन मैच नहीं हो रहा है। ओके, तो ये क्वेश्चन की गलती है, इसमें आप कुछ नहीं कर सकते हैं, इसमें कोई ऑप्शन मैच नहीं हो रहा है। यहाँ पे इनकरेक्ट मेरे ख्याल से एक ये जो आपका डी ऑप्शन है आंसर होगा, और इसमें मिसप्रिंट हो गई है, क्या हो गई है, मिसप्रिंट हो गई है, तो माइनस रूट टू होगा। मेरे ख्याल से इसका आंसर डी ही दिया होगा। थर्टीन नंबर का मैं मैच कर लेता हूँ आंसर, थर्टीन का क्वेश्चन नंबर थर्टीन का डी चेक करिए, हाँ थर्टीन का डी ही है, बस उन लोगों ने क्या हो गया थोड़ी सी मिसप्रिंट हो गई यहाँ पे, इस वजह से ऐसा हो चुका है ना।
D ये भी मिस
हाँ चलिए अगला क्वेश्चन चलते हैं। अगला क्वेश्चन करना है आपको क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का, अगला मैं क्वेश्चन कराऊंगा। देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, ये देखिए जी क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन मैं आपको करा रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन में क्या लिखा है, in the given figure A B equal to A C prove that B E कुछ है ना, B E equal to E C.
डी और
चलिए क्वेश्चन मैं बना देता हूँ। देखिए सबसे पहले आपके पास में क्या है, आपके पास में एक ट्रायंगल है, ये आपके पास में एक ट्रायंगल बना लीजिए सब लोग। सबसे पहले आप एक ट्रायंगल बना लीजिए, ट्रायंगल का नाम है A B C. Question number twenty one है एडुकार्ट का पार्ट नंबर टू। अब देखिए आपके पास इसके अंदर एक सर्कल बना हुआ है, तो मैं एक इसके अंदर जो है सर्कल बना लेता हूँ। ये मैंने इसके अंदर क्या बना लिया, एक सर्कल बना लिया भाई साहब, ये मैंने इसके अंदर सर्कल। अब कह रहा है A B equal to A C है, मतलब गिवन है हम लोग को, गिवन है क्या, A B equal to A C. भाई अच्छी बात है, लिख लिया A B equal to A C. और क्या प्रूफ करना है, प्रूफ करना है B E equal to E C, B E equal to E C.
ये
तो सबसे पहले ई कहाँ है भाई साहब आप पूछोगे, तो देखो मैं बना रहा हूँ, ये बन गया है डी, ये बन गया अपने पास एफ, ये बन गया है एफ और ये बन चुका है कितना ई। तो आपसे पूछा जा रहा है B E equal to E C, आपसे ये पूछा जा रहा है B E equal to C. आ जाओ बच्चों देखते हैं। देखो आपको क्या दिया गया है, आपको दिया गया है A B equal to A C. तो यहीं से शुरुआत होगी क्वेश्चन की, A B equal to A C से। मेरे बच्चों ए बी को आप क्या लिख सकते हो, आ, आप ए बी को A D plus D B लिख सकते हो, बिल्कुल लिख सकते हो। ए डी प्लस कितना हो गया डी बी, बोलिए यस और नो। और आप ए सी को क्या लिख सकते हो, आप ए सी को लिख सकते हो A C A F plus F C, तो इसको लिख सकते हो ए एफ प्लस कितना एफ सी, बोलिए यस और नो। अब देखिए प्रॉपर्टी होती है ए एक्सटर्नल पॉइंट है और एक्सटर्नल पॉइंट से खींची गई टेंजेंट की लेंथ क्या होती है इक्वल, मतलब जो ए डी होगा वही कितना होगा ए एफ होगा, बोलिए हाँ है ना। तो जो ए डी है ए एफ है इक्वल के दोनों साइड क्या हो जाएंगे कैंसिल, बोलो यस और नो। ओके, अब दिया है आपके पास में D B equal to F C, D B equal to F C. आप ध्यान से देखिए क्या डी बी जो होगा क्या बी ई के बराबर नहीं है, बिल्कुल है, क्योंकि डी बी जो है टेंजेंट है बी से और बी ई भी क्या है टेंजेंट है बी से, तो डी बी और बी ई आपस में क्या होंगे बराबर होंगे। तो जहां डी बी है वहां पे मैं क्या लिख दूं बी ई, बोलिए यस और नो। अब देखिए एफ सी जो है क्या एफ सी ई सी के बराबर नहीं होगा, बिल्कुल होगा, तो एफ सी ई सी के बराबर होगा, तो यहाँ पे क्या लिख दिया मैंने B E equal to C E, बोलिए आ गया क्लियर है। तो आंसर यही प्रूव करना था बी।